सब्सक्राइब किजिए दोस्तों हमारे चैनल को नोटिपिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रिस किजिए आज हम पढ़ेंगे कख्षा की दर्शी किताब जान पचान से सबब फोर जिसका नाम है सब्र का फल और इसके सायरे मुझदफर हनवी तो इस लेसन को सुरू करने से पहले हम इस लेसन के जो अलभाद माइने हैं उन्हें देख लेते हैं वैसे मैंने लिखवा दिया है एक वा दोसरा तो youtubers की अीर करीब होना है कातारं जिसके मेंनी है यह बड़ी कच्ची ऑपरास इसके माइन होć है किसी के कई हुई बाद सेरfront को कामत अब इस सबबक के बारे मैं आपको बता देता हुँ ठोड़ाocy जिसे ही लेसन आपको और अच्छ से समझ में आ जाएगा कि इस सबब के बारे में जो हमारे शायर मुझफर हैंगी उन्होंने क्या बताया है तो इस नजम की खुबी यह है कि इसमें बच्चों की एक ख्वाईश को बहुती आसान वो जबान में पेश किया गया है ख्वाईश का मतलब होता है चाहत या इच्छा और असान जबान मतलब होता है सबब जबान में इसको पेश किया गया है यानकि इसको बताया गया है यानकि हमारे शायर में जो बच्चों की ख्वाईश होती है उनकी जो feeling होती है, उन्हें ही बहुत ही साधरन तरीके से बताया गया है, बाग में फल देखकर उसे खाने की ख्वाइस होना फितरी बात है, यानि कि नोर्मल बात होती है, कि हम किसी बाग में गये, माँ पर फल लगे हुए है तो उसे खाने की इच्छा होना एक बहुत ही नॉर्मल बात होती है लेकिन बाग अगर किसी और का है तो हमें उस बाग के फल तोड़ने का कोई हक नहीं होता मतलब हमें चोरी करने का कोई हक नहीं होता वो किसी और का बाग है तो हम उसके फल नहीं तोड सकते हैं तब हम इस सबक को जो है वो शुरू करते हैं इसका नाम है सब्र का फल अम्रूदों पर लदे पड़े ही गद्राएं फल हपते भर से जब मोका दावत देता हो बंदा क्यों खाने को तर से क्या कहते हो भाई जान तो इस सबक में इस बंद में जो है हमारे शाय मुझ्ञफर हंभी वो क्या कह रहे हैं कि अमृद अपर लदे पड़े हैं गद्राएंफल हक्ते भर से पता हो कह रहे है कि अमृद जो बागों में जो अमृद है जो कुछ आदे कप्चे कुछ आदे पके हुए है यांकि लद्दे पड़े होने माद होते हैं भरे पड़े हैं और गद्रायन में का मतलब होता है आधा पका या पकने के करीब होना तो वो के रहे हैं कि बाज में जो अम्रूद है जो पेड़ों पर हपते भर से लटक रहे हैं जब मोका दावत देता हूँ, बंदा क्यों खाने को तरसे तो फिर ऐसे मोके से क्यों ना खायदा उठाया जाए क्या कहते हो भाईजान तो भाईजान अब इसमें आपका क्या खयाल है यह हमारा एक बंद हो गया अब हमारा दुसा बंद है, इमली की नीची डाली पर जूर रहे हैं पांच कतारे खर्बुजू की मिठी कुश्बु, चीक रही है आरे आरे क्या कहते हो भाईजान तो इस बंद में जो हमारे शायरे मुझपर हम भी वो बच्चों के एहसास का इजहार कर रहे हैं मतलब उनकी फीलिंग को बता रहे हैं कि इमली की नीची डाली पर जूर रही हैं पांच कतारे कि इमली के दरख्थ की नीची डाल पर यांकि इमली की दरख्थ की नीची डाल पर बड़ी बड़ी कच्ची इमलिया लटक रही हैं खर्बू जोकी मीठी खुश्बू और खर्बू जोकी जो मीठी मीठी ओ भीनी भीनी खुश्बू है चीक रही है आरे आरे तो वो खुश्बू है जो कुकार कर कह रही है कि आओ आओ तो क्या कहते हो भाई जान तो फिर ऐसे मुखे से फाइदा उठाने में भाई आपका क्या ख्याल है थीक है अब हम पढ़ते हैं आगे का अपना लास्ता देख रहे हैं आठ शरीफे आँखे फाड़े इस छोटे तालाब के अंदर कुका बेली और सिंधाड़े क्या कहते हो भाई जान तो इस बन में जो शायर है वो कह रहे है कि शरीफों का अठ अपना रस्ता देख रहे है आठ शरीफे आखे फाड़े याई कि सरीफों के दरख्तों में जो आठ शरीफे पके हुए हैं सरीफों का मतलब सब जानते हो जिनने हम सिर्टाफल के नाम से भी जानते हैं तो यहां पर है जो सरीफ है पैप शित्वा फाल से ही है यहां परिसे मूदान तो सरीफों के दरब्तों में जो 8 सरीफे हैं जो पके हैं वो अपना रस्ता देख रहे हैं कि कोई अगर इनका इस्तिमाल करें या कोई इन को तोड़े को तोडे इस थार, इस छोटे तालाब के अंदर कुका पेली। और सिंगाडे। चोटे से तलाब साहते अंदर कवल निद задач के अंदर भी कमवल और नीनो फलके फूल क्विले हुए हैं। कुका पेली और सिंगाडे. या सिंगाडों की क्या खयाल है अब हमारा लाइश्ट है हम भी हर्थ बढ़ा सकते ही आगे देखें क्या होता है कोल मगर सच्चा है ये भी सब्र का फल मीटा होता है क्या कहते हो भाईजान तो नजम की आफ़ी बंद में जो शायर है मुझदफर हन्फी वो सब्र की एहमियत बता रहे हैं प्लोकों जो भी पके हुएते बागों में पकर तयार है हम चाहें तो उनका इस्तिमाल कर सकते हैं इस्तिमाल करने से मुराद यहां चोरी करने से क्या कि हम भी यह हाथ बड़ा सकते हैं मुराध चोरी करने इन फोलों को तोड़ सकते हैं in drive कर सकते हैं। आगे देखे क्या होता है फिर आगे जो भी होगा वो देखा जाएगा‡ कोल मगा सच्चा है ये भी सब्र कफल मीटा होता है मगा ये बात बिल्कुल सच्ची है कि सब्र करना चाहिए क्योंकि सब्र कफल बड़ा ही मीटा होता है क्या कहते हो भायजान अब इस बारे में भायजान आपका जो खयाल हो वो बताईए यह हमारा जो लेशन था वो पूरा ह संब्सक्राइब कोज़ें गया है और गया है समतु करूछ संद अमपनों Onu इसमें सब्सक्राइब कोस्ते हो जाएगा इसके किशन आंसर आपको करने हैं, हमारे लिएसन सवाप्त हो चुका है, और मुझे सेंट करना है, और अगर जो समझविन आए, तो वो आप मुझे सकते हो